Hello everyone, welcome to tutorialspoint. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Euclid's Division Lemma के बारे में एंड ये टॉपिक है हमारा चैप्टर Real number से। तो देखिए यहां पे हमारे पास एक नया वर्ड आया है, क्या? लेमा। तो लेमा क्या है, सबसे पहले हमें यही जानना है। तो लेमा एक्चुअली एक ऐसा प्रूवन स्टेटमेंट होता है जिसको हम यूज करते हैं अदर स्टेटमेंट्स को प्रूव करने के लिए। मतलब लेमा पहले से ही एक प्रूव्ड स्टेटमेंट है एंड उसकी हेल्प से अगर हम अदर स्टेटमेंट को प्रूव कर सकते हैं तो वही स्टेटमेंट को हम लेमा कहते हैं। तो लेमा तो हमें समझ आ गया क्या है। अब Euclid's Division Lemma क्या है, यूक्लिड्स ने ऐसा क्या डिवीजन लेमा दिया, तो उसके बारे में बात करने से पहले हम थोड़ा सा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। कैसे? देखिए हमारे पास दो पेयर्स हैं, दो दो नंबर्स के। एक पेयर है 19 एंड 5 का, दूसरा पेयर है 22 एंड 4 का। अब देखिए हम अगर इनको डिवाइड करें, सपोज जो बड़ा डिजिट, बड़ा इंटीजर है उसको छोटे इंटीजर से मैं डिवाइड करूं, तो मैं 19 को ऐसे लिख सकता हूं 5 इंटू थ्री प्लस फोर। क्यों? 5 इंटू थ्री फिफ्टीन प्लस फोर नाइनटीन। तो हम 19 को अगर 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 इंटू थ्री प्लस फोर, कुछ रिमाइंडर बच रहा है। सेम सेकंड पेयर के केस में 22 एंड 4 के केस में 22 इक्वल्स टू 4 into five plus two, four into five twenty plus two twenty two. तो हम ऐसे क्यों लिख रहे हैं? ये तो हमारा नॉर्मल जो हमारा डिवीजन प्रोसेस रहता है, किसी भी एक नंबर को दूसरे नंबर से डिवाइड करते हैं और रिमाइंडर बचता है, तो ये वही है, बट इसको तरीका हमने ऐसे लिखा। तो ये एग्जाम्पल हम क्यों समझ रहे हैं? क्योंकि जो हमारा डिवीजन Euclid Division Lemma है उसका जो स्टेटमेंट है वो इसी पे थोड़ा सा हमारा वो करता है डिपेंड। क्या है स्टेटमेंट? देखिए Euclid Division Lemma कहता है कि कोई भी दो positive integer A and B, इनमें से अगर बी छोटा है तो पॉजिटिव इंटीजर बी ए को डिवाइड कर सकता है कुछ इस तरीके से कि वहां एक रिमाइंडर are बचे। तो ये वही फॉर्म आ गया, a equals to b into q। Q वो एक ऐसा नंबर है जिससे मल्टीप्लाई करते हैं b को, एंड प्लस r, r हमारा बचा रिमाइंडर। अब देखिए यहां पे जो r है ये r हमेशा 0 या उससे बड़ा होगा एंड b से छोटा होगा, क्योंकि अगर b से बड़ा होगा तो फिर b से हम दोबारा डिवाइड कर सकते हैं ना उस नंबर को। तो ये r हमेशा 0 और उससे बड़ा होगा, 0 के इक्वल भी हो सकता है, एंड b से छोटा होगा। तो यही है हमारा Euclid's Division Lemma. अब इस लेमा के बेस पे हमारा एक एल्गोरिदम भी है जिसको हम क्या कहते हैं, Euclid's Division algorithm. इसके बारे में हमने इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में बात किया था।
तो Euclid's Division Algorithm ये बिल्कुल इस लेमा पे बेस्ड है। कैसे? वैसे एल्गोरिदम क्या होता है कि कोई भी एक प्रोसेस जिसकी हेल्प से हम मतलब उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो division algorithm जो हमारा है वो लेमा पे बेस्ड है। इस division algorithm की हेल्प से हम निकाल सकते हैं एचसीएफ। एचसीएफ क्या होता है? Highest common factor. किसी भी दो नंबर के बीच का अगर एचसीएफ निकालना हो तो Euclid's Division Algorithm की हेल्प से आप वो फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? तो देखिए, सपोज हमारे पास आ, कोई एग्जांपल है, हमारे पास दो पॉजिटिव इंटीजर हैं, एक है 210, दूसरा है 55। तो हमें यहां पे एचसीएफ निकालना है, एचसीएफ कैलकुलेट करना है by using Euclid's division algorithm. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो बड़ा इंटीजर है हमारा, हम उसको छोटे वाले के फॉर्म में लिखते हैं। लाइक सपोज 55 इंटू थ्री, ये हमारा और प्लस 45 जो रिमाइंडर, अगर मैं इसको ब्रेक करूं 55 के टर्म्स में तो 55 इंटू थ्री प्लस 45 ऐसे ही लिख सकते हैं हम, राइट। अब ये हमारा जब हमारा लेमा लगाया हमने, तो यहां पे जो हमारा डिवाइजर है एंड जो हमारा ये रिमाइंडर है, हम इन दोनों टर्म्स को यहां से पिक करेंगे, क्योंकि हमारा जब तक ये वाला रिमाइंडर पार्ट जीरो ना आ जाए आप Euclid's Division Lemma लगाते रहेंगे। तो देखिए अभी हमारे पास रिमाइंडर में 45 है, मतलब जीरो नहीं है। तो अगेन हम जो हमारा डिवाइजर है एंड जो हमारा रिमाइंडर है इनको पिक कर लेते हैं। इनमें से बड़ा वैल्यू क्या, 55, तो 55 इधर, तो उसको हम ब्रेक करेंगे 45 से, तो 45 into one forty five and plus ten, remainder जो बचेगा 55 को 45 से डिवाइड करने के बाद 10। अब फिर से देखिए मैंने क्या बोला कि जब तक रिमाइंडर जीरो ना आ जाए, तो रिमाइंडर अब भी वैल्यू है हमारे पास 10, तो फिर, फिर से डिवाइजर एंड रिमाइंडर को आप पिक कीजिए इन दोनों नंबर को, बड़ा क्या है 45, तो 45 को हम ब्रेक करेंगे 10 से, तो 45 equals to 10 into four forty and remainder 5, again value zero नहीं हुआ रिमाइंडर का। तो फिर से हम इन दोनों नंबर्स 10 एंड 5 को पिक करेंगे, तो 10 equals to 5 into two ten and plus zero, क्योंकि 5 10 को कंप्लीटली डिवाइड कर देता है, इसलिए यहां पे हमारा रिमाइंडर बचा 0 एंड 0 आ गया है, तो इससे आगे जाने की हमें जरूरत है नहीं। इसका मतलब है कि हमने एचसीएफ फाइंड कर लिया। क्या देखिए, जब भी 0 आ जाएगा तो इसके आगे हम नहीं जाएंगे, यानी कि हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया, एल्गोरिदम यहीं तक हम लगा सकते थे।
एंड जो हमारे पास उस टाइम में डिवाइजर है, जब हमारा रिमाइंडर जीरो हुआ है उस टाइम में जो हमारा डिवाइजर है वही हमारा एचसीएफ भी होगा। तो यहां पे देखिए हमारा डिवाइजर क्या था, फाइव। तो इस केस में यानी कि 210 एंड 55 के केस में हमारा एचसीएफ है फाइव। एंड आप इसको चेक भी कर सकते हैं, जो आपने प्रोसेस पहले पढ़ा था आप यही नंबर पाएंगे एचसीएफ है, पर ये थोड़ा यूज करना हमारे लिए आसान है, राइट। तो ये हमारा था Euclid's Division Lemma, जिसके बेस पे बनता है Euclid's Division Algorithm, एंड ये हमने समझ लिया है। Okay guys, thank you.
Tutorialspoint.com. Simply easy learning.